दोस्तों खुबसूरती पाने की चाहत हर इंसान के होती हैं हर वेक्ति खुबसूरत स्केन पाने के लिए खुबसूरत बाल पाने के लिए बहुत सारे प्रियास करता है हमने भी अपने इस चैनल पर बहुत सारे आपको skin care, hair care and health care remedies के बारे में बताया है जिने आप पसंद भी कर रहे हैं जिने अपना करके आपको फायदा भी हो रहा है लेकिन बहुत बार ऐसा होता है कि जब भी हम YouTube पर कोई वीडियो देखते हैं तो वो हमारे लिए personalized नहीं होता है मतलब वो चीज specifically मेरे लिए है ऐसा नहीं होता है तो यहाँ पर इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने एक online workshop का आयोजन किया है यह online workshop जो है इसका title हमने रखा है Beauty with Ayurveda आपकी skin के लिए क्या diet होनी चाहिए आपकी hair के लिए क्या diet होनी चाहिए आपकी जो overall health है, personality है उसके लिए Ayurveda क्या कहता है और Ayurveda को ध्यान में रखते हुए आप किस तरह से अपनी खुबसूरती को निखार सकते हैं अपनी beauty को निखार सकते हैं और साथी साथ अपनी overall जो health है उसे बहतर बना सकते हैं यही कुछ सीखने वाले हैं हम इन 6 दिनों की workshop के अंदर जिसका title हमने दिया है Beauty with Ayurveda यह workshop होने वाली है 18 जनवरी 2021 से 23 जनवरी 2021 तक और इस workshop के अंदर 6 दिनों में रोजाना 2 घंटे दौभेर ढ़ाई बज़े से लेकर के शाम को 4 बज़े तक हम सीखने वाले हैं Beauty with Ayurveda से चुड़े हुए ही बहुत सारे topics के बारे में इस workshop की बहुत ही minimal fees आपने रखी है जो है मात्र 1200 रुपए जिस workshop को आप अपने घर बैठे अपने mobile या अपने laptop के माध्यम से Zoom application से join कर पाएंगे आप interact कर पाएंगे मेरे साथ में जिसमें आप अपने जो भी सवाल है उनका अंसर ले पाएंगे personally मुझ से इस workshop के लिए बहुत limited seatे हैं तो आज ही इस workshop के लिए अपने आपको register कीजे register करने का जो link है वो मैं आपको description box में नीचे दे दूँगा जहां जा करके आप इस workshop के लिए register कर सकते हैं तो दोस्तों देरी ना करें और जल्दी से जल्दी इस workshop के लिए register करें ताकि आप भी मुझ से जुड़ करके अपने खुबसूरती अपने स्वास्थे में बढ़ातरी कर सकें मैं उमीद करता हूँ कि आप से भी जल्दी मुलाकात होगी हमारी इस workshop के अंदर इस याशा के साथ आप सेर विदा लेता आपका knowledge friend Dr. Manoj Thank you so much, bye bye Love you all